वीडियो कंटेंट हैस बीन मेड अवेलेबल फॉर इन्फरमेशन एंड एजुकेशनल परपाज ओनली। यूनिडेलेक्शनल ट्रेड इस्ट्रेजी इस कॉपिराइट कंटेंट आफ आइफमसी। चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। स्ट्रेजी सटी क्यों नहीं होगी। सिर्फ आइफमसी एक ऐसा इंस्टिट्यूट है जहां पर आप अक्यूरेटली और पर्फेक्टली 100% कॉन्फिदेंस के साथ ट्रेड करना सीखते हैं। फ्रेंड्स, स्टॉक मार्केट पढ़ना और स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना दो अलग-अलग चीज़े हैं। स्टॉक मार्केट की पढ़ाई एक कंटिनुवस प्रोसेस है और ये चलती रहेगी। पर ट्रेडिंग एक प्राक्टिस है जो फूल प्रूफ स्ट्राटेजी पर ही आधारित होती है। तो आईए देखते हैं इस बार का वीकली एपिसोड तैयारी अगले सब्ता की हमारे सीनियर आनलिस्ट मिस्टर मनीश दनेजर जी के साथ। दोस्तों लास्ट वीक भी मार्केट करीब 300-300 पॉइंट बढ़ के बंद हुआ और हमने देखा पिछले करीब दो हफ्तों से मार्केट में एक अच्छी खासी करीब हजार पॉइंट की निफ्टी की तेजी बनी हैं। मैंने लास्ट वीक भी आप लोगों के साथ discussion किया था कि मार्केट में भी कुछ time ऐसा आता है जब मार्केट में vacations लेनी चाहिए। हाँ दोस्तों शायद यह वही time है कि जब मार्केट में हमको थोड़ा सा काम कम कर देना चाहिए। रिजन बिहाइंड कि अभी हाँ आप लोगों ने देखा कि हमारे जो वीकली और डेली ट्रेंड्स है वो अफ़र्ड है लेकिन जो मंतली ट्रेंड है वो अभी भी डाउनवर्ड है और उसके पीछे रिजन केवल एक है कि आज है 15 तारिक मंत की कैंडल अभी कंप्लीट नहीं ह है हाला कि रिजिस्टेंस का जो हमारा मंतली रिजिस्टेंस लेवल था 17,780 का उसके उपर मार्केट चल रहा है लेकिन मैंने लास्ट वीक भी आपको बताया था कि मार्केट को इस लेवल के उपर कुछ टाइम के लिए सस्टेन करना बहुत जरूरी है हाला कि एक हफता निक लेवल है उसके उपर ही सस्टेन किये हुए है देखना यह होगा कि यह कुछ टाइम और सस्टेन कर पाता है या नहीं और मंत की कैंडल जब कंप्लीट होएगी तो ही हम एट लीस्ट जो हमारे साथ बिगनर्स जुड़े हुए हैं उनके लिए जरूर कहना चाहूंगा कि मार कि के लिए तो दोस्तों यह हैं मंत लीग एंडल हमने देखा था करीब दो महीने पहले मार्किट में एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुा था उसके ऐद मार्किट में अब करीब ओल्मोस्ट ठाई महीने के बाद वापिस जो levels है, मंतली candle का ये वाला जो level है, इसको breach करा है इस वाली candle ने, जो हमारी January की candle है, लेकिन ये अभी formation चालू है, ये candle अभी complete नहीं हुई है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान ये रखना है, कि market में ये candle को complete होना है, उसके बाद ही हम perfect confirmation मानते हैं, कि market एक long positional जो traders हैं, उनके लिए भी market एक bull trend में आई है, तो basically अब हमको यहाँ पर थोड़ा सा wait करना है, चलिए चलते हैं, और इसको मैं आपको charts के ओपर daily charts पर दिखाने की कोशिश करता हूं, तो दोस्तों ये मैंने अब लगाया है weekly chart 17783 हमारा monthly resistance था, जिसको last जो previous week हुआ था, उसने breach करके close किया था, और ये वाले week में भी पूरे हफ़ते market हमारा 17783 के level के उपर रही, तो अब मेरे पास यहाँ पर बहुत सारे questions आते हैं, कि सर ऐसे में क्या करना चाहिए, कि जब market जो है, वो monthly resistance के उपर है, लेकिन अभी candle complete नहीं हुई है, मन्त की तो हम इसको क्या माने, तो दोस्तों, यहाँ पर जब भी मैं बात करता हूँ कि vacation, तो vacation मतलब जहां market में confusion रहें, जहां आपको 100% market में trade करने का confidence ना आए, तो वो vacation time है, उस समय आपको अपने आपको अलग करना चाहिए, हाँ, traders भी दो किसम के हैं, एक moderate traders हैं और एक aggressive traders हैं, जो aggressive traders हैं, अगर उनको ऐसी market में काम करना है, तो उनके लिए बहुत clear है कि daily जो trend है, वो भी upward है, weekly trend भी upward है, और monthly resistance के ऊपर हमारी weekly की जो candle है, वो close last week ही कर चुकी है, तो basically इस समय market में जो लोग भी trade कर रहे हैं, वो वाके में experience लोग होंगे, और अगर आप beginner हैं, अगर आप starter हैं, तो ऐसे moment पे थोड़ा स आप wait कर सकते हैं, क्योंकि market बंद होने नहीं जा रही है, हाँ, लेकिन ये जरूर है कि अगर ऐसे moments पे अगर कहीं बड़ी volatility बन गई और आप trap होएं, तो आपको नुकसान हो सकता है, तो market में बने रहना ज़्यादा जलूरी है, कमाई तो market में आप कर ही लेंगे, जब आपक चार 80 करीब 230 पॉइंट उपर, गोल्ड बंद हुआ है, 47,780 करीब 300 पॉइंट उपर, और अब आज मैं जरूर बात करूँगा एक खास topic option chain के बारे में, मैंने लास्ट टाइम भी आपको बोला था, option chain basically एक ऐसा tool है, जिसके जरीए आप market के अंदर support और resistance nifty का निकाल सकते है तो चले एक example लेके चलते हैं, और मैं सीधा चलता हूँ पहले, गूगल के उपर और आपको बताता हूँ कहां से हमको जो है ये option chain देखने को मिलता है, आप गूगल पे just type कर दीजे, option chain nifty आगया, option chain nifty इसको आप click करें, आपको NSE की website पे ले जाएगा, हम आगे हैं, nifty के option chain यहां पर expiry date दिया हुआ है, हम expiry इसमे monthly expiry को select कर लेते हैं, जो है 27 January, 27 January को मैंने select कर लिया है, और मैंने देखा हम एक नीचे चार्ट जो है, मेरे पास खुल गया है, जिसके अंदर एक तरफ, यहां पर यह calls हैं, और यहां पर puts हैं, यह बीच में strike price हैं, यहां corner में open interest आ र download कर लेते हैं, ताकि थोड़ी सी easy होगा हमको देखने में, यहां पर download button है, आप इसको download कर सकते हैं, और मैंने इसको download किया हुआ है, और मैं chart को लगा देता हूँ, यह मैंने download कर रखा है आपके लिए, अब आप यह देखें, कि यह जो option chain का chart है, nifty का, इसके अंदर इस तरफ हमारे जितने भी आ रहे हैं, वो सारे calls के open interest आ रहे हैं corner में, यहां open interest आ रहा है puts का, तो basically option chain से आप view नहीं बनाते हैं, view आप अपनी कोई strategy से बनाते हैं, technical analysis के किसी tool से बनाते हैं, और हम लोग UDTS से बनाते हैं, तो basically अगर UDTS में, अब हमको पता है कि इस समय daily, weekly और दोनों upward है, लेकिन monthly downward है, लेकिन जो current market price है, वो month के resistance के ऊपर चल रहा है, तो obviously यह तो view पका हो गया कि एक market में, अगर मैं aggressive trader हूँ और मुझे trade करना है, तो मैं buying side के trades को पकड़ूँगा, और ऐसे में, जब मैं buying side के trades को पकड़ता हूँ, या मैं nifty को पकड़ता हूँ, तो मेरे 50 के क्या support and resistance होने चाहिए, वो हम option chain से एक बार verify कर सकते हैं, और उसका तरीका क्या है, बहुत simple way में, आप ये देखें कि open interest कौन सी strike price में सबसे ज़्यादा है, अब आप यहाँ यह बीच में सारी strike price आ रही है, आप ये देखें, मैंने यहाँ पर note कर रखा है आप लोगों के largest to smallest, यह आ रहा है, सबसे ज़्यादा जो open interest है, वो है 38,961 का call में, यह है 18,500 की call, तो अब आप लोग नोट करते रहेंगे, 18,500 की call का 38,900 का open interest है, उसके बाद दूसरे नंबर पे 18,200 जिसका 36,000 की open interest है, उसके बाद है 18,000 जिसका open interest है, 33,000 और यह हमारे top 3 strike price है, जिनके call options में सबसे ज़्यादा open interest है, अगर open interest ज़्यादा है, तो हम यह मान के चलते हैं कि 18,500 पे जो बड़े लोगे हैं, वो options को write करके चलते हैं, तो ऐसे में 18,500 और 18,200 की calls write हुई हुई है, इसका मतलब ऊपर के जो levels हैं, अगर 18,200 का के आसपास निफ्टी चल रहा है, तो 18,500 जो है, वो मेरा एक major resistance है, और उसके नीचे 18,200, तो जाने कि 18,200 और 18,500 हमारे पास higher side के resistance है, क्योंकि इसके अंदर जादा से जादा open interest बना हुआ है, जो call writer है, उसने यहाँ पर call को write किया हुआ है, और वो उसको यह लग रहा ह कि market इसके उपर नहीं जाएगी, तो हमको दो level मिल गए, 18,500 और 18,200 के उपर के, अब चलते हैं, ऐसे ही puts के उपर, और यहाँ पर यह है open interest, मैंने open interest को largest to smallest में किया, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो open interest आ रहा है, 62,000 का, वो आ रहा है, 17,000 की put पे, उसके बाद 54,000 आ रहा पे, और उसके बाद फिर 49,000 आ रहा है, करीब करीब 17,500, तो basically हमको अब नीचे के level जो मिले हैं, वो मिले हैं, 17,500 और 17,000, तो basically अगर हम इसको draw करना चाहें, तो basically अगर 18,200 का निफ्टी चल रहा है, तो 18,500 का एक उपर का resistance है, option chain के हिसाब से, एक 18,000 का है नीचे support और उसके बाद 17,500 और उसके बाद 17,000, ये basically हमको option chain से ये पता लगा कि 18,500, 18,200, 18,000, 17,500, 17,000, ये चार strike price हैं, जिनके उपर सबसे ज़्यादा open interest बना हुआ है, जहां पर call writer ने या put writer ने calls को write किया हुआ या put को write किया हुआ है, तो आपके रिवांग में ये हो सकता है, ये रहेगा कि हाँ, market में उपर का जो level है, वो 18,200 और उसके बाद 18,500, तो basically option chain हमको help करता है, हमारे को basically support और resistance market का देखने के लिए, तो इससे बहुत clear होता है कि नीचे का मोटा माटे जो हमारा resistance है 17,500 और उपर का 18,500, तो दोस्तों option chain से हमने ये देखा कि कैसे हम इसके अंदर जो भी हमने view बनाया हुआ है, bullish या bearish, उसके अंदर हम support और resistance को reconfirm जो है, वो इसके साथ कर सकते हैं, view हम केवल अपनी strategy से ही बनाएंगे, जो भी आप strategy use करते हैं और option chain को आप केवल use करें support और resistance निकालने के लिए, इसके साथ हम एक चीज़ और देख सकते हैं, आप देखें कि puts के अंदर अगर मैं total open interest देखता हूँ, वो करीब 7 लाख का open interest है, और calls के अंदर जो open interest है, वो करीब 4 लाख का है, तो put का जो open interest है, वो call के open interest से ज़्यादा है, यानि के put ज़्यादा विकी हुई है, और put ज़्यादा विकी हुई है, इसका मतलब market का trend upward है, तो अब हमने देखा option chain से भी हमको वोई direction मिल रही है upward की, जैसे की हमको UDTS से मिल रही है, तो चलिए, अब चलते हैं सीधा, कुछ news को discuss करते हैं और उसके बाद सीधा conclusion पर चलते हैं, last week भी हमने देखा inflation को ठंडे बस्ते में डाला हुआ है, कोई inflation के उपर कोई बड़ा काम अभी ना तो central banks करने के mood में हैं, और ना ही FED की तरफ से कोई इशारा इसके उपर हुआ है, हाला कि Omicron controlled है, फैल जरूर रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा के लिए इफेक्ट नहीं है, तो मार्केट ने अभी जो है Omicron के numbers को भी किनारे किया हुआ है, तो इन दोनों चीज़ों को मार्केट पीछे छोड़ता हुआ और वापस मार्केट जो है वो 18,200 के levels के उपर आया है, एक positive trend जो है मार्केट में दुबारा से हमको देखने को मिल गया है, overall earnings जो हैं वो भी better मानी जा रही है, IT companies की बहुत बड़ी अर्निंग जा रही है और इसके साथ-साथ जो मार्केट का जो रुख है, जो PE है यानि के जो एक रुझान है वो भी तेजी की तरफ जा रहा है, तो हमने देखा मार्केट में एक अच्छा 18,200 के उपर मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा तेजी का trend बना हुआ है, और अगर मैं नेक्स्ट वीक की डाटा की बात करूँ, तो नेक्स्ट वीक मंडे को US की मार्केट बंद है, वहाँ चुटी है, Wednesday को Building Permits के नमबर आएंगे, Thursday को Initial Jobless Claim के नमबर आएंगे, और existing Home Sales के नमबर आएंगे, USA में, हिंदुस्तान में कोई बड़ा डाटा अगले हफते में हमारे पास नहीं है, तो overall जो trend रहेगा, वो last week का carry on रहेगा, तो चलते हैं सीधा UDTS Monitor पर, UDTS Intraday Screener पर और Nifty के levels को नोट करते हैं, नमशकार, मेरा नाम बुद्ध प्रकाश है, और पिछले पास सालों से मैं stock market में trade कर रहा हूँ, और market से मुझे निराशा ही हाथ लगी, फिर एक दिन मैंने IFMC की UDTS Strategy का YouTube पर वीडियो देखा, और मैंने इस कोर्स को 3600 रुपे में online किया, तो आज मेरा trade करने का अंदाज ही वदल गया, Thank you IFMC, मुझे trade करना सिखाया और मेरा confidence regain करवाया, Call 9870-510-5111 और visit www.ifmcinstitute.com लेकिन हलका सा tilt है, bearish उसमे, reason इसके पीछे एक यही है, कि हम लोग emotions के साथ जुड़े हुए हैं, 50 cm के पास emotions नहीं है, हाँ, हमारे emotions कहते हैं कि market daily, weekly के उपर है, monthly जो resistance है उसके भी उपर है, तो हम market को upward मान रहे हैं, खास करके जो aggressive traders हैं, लेकिन हाँ, ये जरूर बात ठीक है, कि अभी भी 15 दिन बाकी हैं, और अगर अगले कुछ time के लिए nifty sustain कर जाता है इन levels के उपर, तो ये सुई भी आपको वापस green zone की तरफ जाती हुई देखेगी, तो चलिए, नोट करते हैं nifty के levels, तो nifty daily के उपर upward है, जिसका support है 18,185, weekly के उपर भी nifty upward है, इसका support है 17,913, और monthly के उपर अभी भी हम downward है, resistance है 17,783, अब resistance जो है, जो nifty चल रहा है, nifty के नीचे तो support होता है, तो ये nifty के नीचे resistance क्यों है, इसके पीछे वो ही reason है, कि अभी ये month की जो candle है, वो complete नहीं हुई है, हमको इसको कुछ time देना चाहिए, तो चलिए, चलते हैं सीधा charts के उपर, और next week को conclude करने की कोशिश करते हैं, उससे पहले नोट करेंगे bank nifty के levels, bank nifty daily के उपर downward है, resistance है 38,717, weekly के उपर bank nifty upward है, support है 37,930, और monthly के उपर bank nifty downward है, resistance है 35,902, दोस्तों हम आगे हैं daily charts पर, और nifty जो है वो हमारा बंद हुआ है, 18,255, 18,255 के उपर निफ्टी बंद हुआ है, 18,255 के नीचे जो daily support है, वो है 18,185, weekly support है 17,916, और monthly resistance है अभी भी 17,783, ये तो पक्की बात है कि जितने भी intraday traders हैं, या जो short positional traders हैं, उनके लिए केवल और केवल market के अंदर bullish stocks को ही choose करना है, तो ये तो बिल्कुल clear है कि market का जो trend है, short term trend वो उपर की तरफ है, तो basically जो daily trend है, हमारा 18,185 का support है, यानि कि जो short term traders और intraday traders के लिए support है, 18,185, positional traders के लिए support है 17,916, और long positional traders अभी काम ना करें, wait करें क्योंकि अभी भी हमारा जो monthly candle है, वो complete नहीं हुई है, केवल aggressive traders ही काम करेंगे, और मेरे साब से जो beginners हैं, वो थोड़ा सा अभी quiet रहें, तो अगर हम conclusion की बात करें, तो next week भी market के लिए एक positive week रहना चाहिए, जो news और data से एक sentiment create हुआ है, वो positive है, इसके इलावा जो technicals है market के, वो भी bullish हैं, चाहे वो daily charts पे हो, चाहे वो weekly charts पे हो, और चाहे वो monthly charts पे हो, monthly charts को मैं आपको समझा चुका हूँ, monthly charts में ये जरूर है कि जो monthly candle है, वो अभी complete formation नहीं हुई है, लेकिन हाँ, ये जरूर है, कि वो अपने पुराने resistance के उपर चल रही है, तो इसी लिए, तीनों ही trend हमारे, फिर से bullish trend में है, और जो लोग भी aggressive traders हैं, जो experience traders हैं, केवल वो ही लोग अभी इस समय काम करें, beginners केवल मजा लें, thank you so much, और like करते रहें, comment करते रहें, option chain, आज मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, कोशिश करूँगा, next week आपको कुछ और बड़िया चीज, आपके सामने लेकिया है, thank you so much, stock trading के दुरान, मुझे क्या खरीदना चाहिए, और मुझे क्या बेचना चाहिए, मुझे कब खरीदना चाहिए, और मुझे कब बेचना चाहिए, ये सवाल आपको परशान करते हैं, तो चलिए simplify करते हैं, stock trading को और निकालना सीखते हैं, वो accurate points, जहां हमें stock को buy या sell करना है, मेरे यानि मनीश तनेजा के साथ, IFMC की unitius strategies से, unitius यानि unidirectional trade strategies, जो है हर stock trader की पहली पसंद, जो बनाती है stock trading को, simple, accurate और stress free, unitius strategies सबी intervals पे काम करती हैं, चाहिए वो intraday हो, positional हो या long positional हो, मेरे 26 सालों के experience और expertise का निचोड़ है, unitius, IFMC की लोग प्रियता का राज है, उसकी copyright strategies, and IFMC is unchallenged leader in stock marketing, education. IFMC is now a school of 10 million learners, awarded twice by Delhi City Icon Awards. So let's begin UDTS online course by IFMC.